दोस्तों ये खड़ी है आप लोगों के सामने brand new Yamaha F Z S version three. दोस्तों F Z S version three ये दोस्तों आपके सामने खड़ी हुई है, जो कि इंडियन मार्केट में एक बहुत ज़्यादा पॉपुलर बाइक है। इंडियन मार्केट में लोग इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। दोस्तों F Z S version three के बारे में अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। डिटेल में आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में भी इस बाइक को खरीद सकते हैं, सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। अगर आप एफ जेड के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं दोस्तों एफ जी के बारे में। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन में आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। देखिए दोस्तों मैंने आपको क्लियर किया है, ये एफ जेड वर्जन थ्री है, ना तो ये F Z S version three है, ना तो F Z S version four है। या आप इसे बेस मॉडल भी कह सकते हैं। ये आपको एक्स शोरूम प्राइस आती है लगभग वन लाख सेवेंटीन थाउजेंड, एक लाख सत्रह हज़ार रुपये के आसपास की जो आपको ये एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। बात करें इसके On Road Price के बारे में तो पहले आपको मैं क्लियर कर दूँ, हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के R T and insurance charges में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में On Road Price आ रही है around one lakh forty five thousand rupees के आसपास की ऑन रोड आती है। आप लोगों को सिटी एंड स्टेट में दोस्तों इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए आ जाते हैं दोस्तों इसके डिटेल रिव्यू में। सबसे पहले मैं इसकी खी देख पा रहे हैं तो यहाँ पे आपको फ्रंट में जो लाइट मिलता है दोस्तों, आपको जो है ना फुली एलईडी लाइट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। एक लो बीम है, एक हाई बीम है और एक पायलट लैम्प आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। दोस्तों कंपनी ने इसमें जो लाइट यूज़ किया ना भाई, बहुत अच्छी जो लाइट है कंपनी ने यहाँ पे दिया हुआ है। लाइट की इल्यूमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी है ना, वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी, जो कि लो बीम है और एक हाई बीम है। फुली एलईडी लाइट दे रही कंपनी, ये बड़ी बात है। बहुत सारी कंपनी आज भी जो एलईडी लाइट सेटअप में काम नहीं करती। सबसे बड़ा एग्जांपल है बजाज का pulsar 150, बट इसमें आपको एलईडी लाइट मिलता है दोस्तों। लाइट की इल्यूमिनेशन एंड विजिबिलिटी आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी। जो टर्न सिंगल ऐप है वो दोस्तों आपको यहाँ पे नॉर्मल बल्ब देखने को मिल जाएंगे। फ्रंट में जो सस्पेंशन आते हैं दोस्तों वो आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलेंगे, बट सस्पेंशन की जो क्वालिटी दोस्तों आपको बाइक में बहुत अच्छी मिल जाती है। एंड टायर साइज में फ्रंट में आपको हंड्रेड एटी, सौ अस्सी के आसपास का जो टायर साइज है वो आपको इस बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाता है। बात कर ले दोस्तों ब्रेकिंग के बारे में। दोस्तों ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको जो है ना single channel anti lock braking system आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। ये दोस्तों एबीएस है, जो कि सिंगल चैनल एबीएस आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। अगर बात कर ले प्लेट साइज़ के बारे में तो फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको लगभग टू एटी टू, दो सौ बयासी एम एम के आसपास की जो डिस्क प्लेट है वो दोस्तों आपको इस बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। चलिए बात कर लेते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में।
दोस्तों इस बाइक में इंजन टाइप में आपको 149 सीसी का air cool four stroke two valve S U S C single cylinder engine हमें इस बाइक में देखने को मिल जाता है। बात कर ले इस बाइक के पावर एंड टॉर्क के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं ये जो बाइक है मैक्सिमम पावर में मैक्सिमम पावर में लगभग 12.4 का पीएस पावर जनरेट करती है एंड 13.3 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी इस बाइक में आपको पावर एंड टॉर्क काफ़ी अच्छा मिल रहा है। हालांकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई पावर कम है, पावर कम है, पावर कम है, बट फिर भी आप लोगों को बता दो भाई इसकी पावर कम नहीं है। बॉडी टू वेट रेशियो इसका बहुत अच्छा है, जिस वजह से दोस्तों आप इस बाइक को जो है काफ़ी कंफर्टेबली और काफ़ी अच्छी तरीके से आप जो है राइड कर सकते हैं। ठीक, वही दोस्तों आप लोगों को बता दो इसमें दोस्तों आप लोगों को जो है फ्यूल सिस्टम में एफआई मिलेगा, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। कूलिंग सिस्टम में एयर कूलिंग इंजन आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। प्लस आपको बता दो दोस्तों ये जो बाइक है मिनिमम आपको बता रहा हूँ लगभग जो मतलब परफॉर्मेंस है ना वो आपको बहुत अच्छी मिलेगी। बोर साइज 57.3 mm है, स्ट्रोक साइज 57.9 mm है। ये पाँच गियर के साथ में आती है। नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट क्लच आपको बाइक पे मिलेगा। प्लस इसमें दोस्तों आपको ई ट्वेंटी वाला जो इंजन है वो भी आपको मिलता है, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि भाई ये ई ट्वेंटी वाला इंजन है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी की जो बैचिंग है वो आपको इसमें देखने को मिलेगी, जिससे आपको समझ में आता है लेटेस्ट नॉर्म्स की बाइक है। तो ये था दोस्तों इस बाइक का डिटेल इंजन स्पेसिफिकेशन। चलिए बात कर लें इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। अब दोस्तों माइलेज डिपेंड करता है आपके राइडिंग स्किल पे कि आप कैसा राइड कर रहे हैं, ठीक है। बट अगर मैं बात करूँ माइलेज के बारे में दोस्तों ये जो बाइक आपको मिनिमम लगभग fifty above fifty five to आसपास का जो माइलेज है इसलिए आपको ये ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड पे दोस्तों इस बाइक को लगभग लगते हैं जीरो टू हंड्रेड में वहीं लगते होंगे इसे चौदह सेकेंड। टॉप स्पीड आपको इसकी लगभग वन ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो आपको इस बाइक की देखने को मिल जाती है। ठीक, अब आते हैं दोस्तों इसके रियर प्रोफाइल। उससे पहले आप ये कलर देख लीजिए, ग्लॉसी फिनिश है। अब आपको एफजेड वर्जन थ्री की बैचिंग मिल जाती है। रियर में आप देख पा रहे हैं दोस्तों यहाँ पे आपको जो टेल लाइट है वो आपको बल्ब देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छी टेल लाइट है। वर्जन जो एलईडी है वो वर्जन फोर में आता है, वर्जन थ्री में आपको नॉर्मल टेल लाइट देखने को मिलेगी। और कलर कलर दोस्तों इसका कंपनी ने लिखा है black metallic colour option, company ने इसका जो है नेम दिया है। ठीक, टायर साइज में दोस्तों रियर में इसमें आपको वन फोर्टी सिक्सटी के टायर साइज मिलेंगे, आर सेवनटीन टायर साइज आते हैं, एम आर एफ के टायर है। ब्रेकिंग में रियर में आपको टू थर्ट टू ट्वेंटी दो सौ बीस एम एम की डिस्क ब्रेक रियर में मिलती है। रियर में आपको बाइब्रे के जो कैलिपर है वो भी आपको यहाँ पे मिलेगा। प्लस ये बाइक का एग्जॉस्ट है जो कि आपको काफ़ी अच्छा एग्जॉस्ट मिल रहा है, देख पा रहे हैं कंपनी ने अच्छा एग्जॉस्ट दिया। फुटरेस्ट क्वालिटी भी आपको बाइक में बहुत अच्छी मिलेगी। रियर में जो सस्पेंशन है दोस्तों आपको मोनोसॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। सस्पेंशन की जो क्वालिटी है भाई वो भी जो है कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी अच्छी दी है। यामा है भाई क्वालिटी तो देगा ही देगा, जाहिर सी बात है। यामा आपको पता है एक जापानीज़ ब्रांड है, तो यामा की जो क्वालिटी रहती है बिल्ड क्वालिटी वो काफ़ी सुपर्ब रहती है। अब आप देख सकते हैं रियर ब्रेक के मास्टर सिलेंडर आपको काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं।
बात करें दोस्तों यहाँ पे ग्रेबल्स के बारे में तो इसकी ग्रेबल्स है जिसकी क्वालिटी जो आपको यहाँ पे बहुत सुपर मिल जाएगी। ये बाइक की सीट है, सीट की जो लेंथ है वो भी आपको बहुत अच्छी मिलती है, देख सकते हैं। और सीट की जो फोम क्वालिटी वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी मिल जाएगी। प्लस यहाँ पे आपको फुट रेस्ट भी रियर का बहुत अच्छा मिलता है। दोस्तों ये बाइक का टैंक डिजाइन है जो कि आपको बहुत सुपर मिल रहा है। यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी की जो बैचिंग है वो भी आपको इसमें मिलेगा। बात करें स्पीडोमीटर के बारे में दोस्तों, स्पीडोमीटर इस बाइक में आपको जो है ना फुली डिजिटल मीटर आपको इसमें देखने को मिलेगा। जी हाँ, स्पीडोमीटर आपको इसमें फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलता है। सबका जो फीचर है दोस्तों आपको काफ़ी सारे फीचर आपको इसमें देखने को मिलेंगे, फीचर की कोई कमी नहीं है। जैसे फीचर मैं आपको बता दूँ, इसमें आपको स्पीडोमीटर है इसमें, ठीक है, स्पीडोमीटर है। उसके बाद दोस्तों इसमें आपको टेकोमीटर देखने को मिल जाता है। साथ में आपको इसमें ट्रिप मीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, इकोनॉमिक राइडिंग इंडिकेटर भी मिलता है। बट इसमें आप लोगों को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलता है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। बाकी एक स्विचेस है जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। ये एबीएस लाइट है, ये टनल सिग्नल लाइट की बैचिंग मिल जाता है। यहाँ पे आपको इंजन माल फंक्शन की जो लाइट की बैचिंग है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। स्विचेस में दोस्तों ये पाँच स्विच है, टनल सिग्नल है, ये हॉर्न, इंजन किल स्विच, या ये हॉर्न, यहाँ पे इंजन किल स्विच और एक सेल्फ स्विच आपको बाइक में मिलेगा। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के डायमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है वो हमें देखने को मिलती है लगभग one double nine zero M M की। ओवरऑल जो वीथ है वो हमें देखने को मिलती है लगभग सात सौ अस्सी एम एम की। ओवरऑल जो हाइट है वह है one zero eight zero M M की। ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ पैंसठ एम एम का। सीट हाइट है सात सौ नब्बे एम एम का। कर्व वेट one thirty five K G के आसपास का आसपास का देखने को मिलेगा। तो ये था दोस्तों brand new Yamaha F Z S version three, sorry F Z version three का detail specification review, black black pure black colour आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।